हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे न्यायिक पुनरावलोकन, ज्यूडिशियल रिव्यू। हर साल ये एग्ज़ाम में आता है, ये आप लोगों को ऑब्जेक्टिव टाइप तैयार करना है स्टूडेंट्स। हर चैप्टर में से 20 से लेके 25 तक ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आप लोगों को तैयार करना है। तो न्यायिक पुनरावलोकन का अर्थ, भारत में सर्वोच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है। न्यायिक पुनरावलोकन का तात्पर्य सर्वोच्च न्यायालय की उस शक्ति से है जिसके द्वारा सर्वोच्च न्यायालय विधायिका विधायिका के उन कानूनों तथा कार्यपालिका के उन आदेशों को अवैध घोषित कर सकता है जो भारत के संविधान के किसी धारा का उल्लंघन करते हों। सर्वोच्च न्यायालय अपनी शक्ति का प्रयोग स्वतः नहीं कर सकता। इसके लिए प्रभावित पक्ष द्वारा उसके समक्ष वाद योजित किया जाना आवश्यक है। यदि किसी कानून का कोई अंश संविधान का उल्लंघन करता है तो उस कानून का केवल वही अंश अवैध घोषित किया जाएगा तथा शेष कानून यथावत लागू रहेगा। भारत में उच्च न्यायालय को भी न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है, लेकिन जिला न्यायालयों को यह शक्ति प्राप्त नहीं है। न्यायिक पुनरावलोकन के अंतर्गत केंद्र सरकार व सभी राज्य सरकारों के सभी कानूनों और आदेशों की समीक्षा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा की जा सकती है। तो स्टूडेंट्स ध्यान देंगे, सर्वोच्च न्यायालय के साथ साथ उच्च न्यायालय को भी न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है। ये आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आ सकता है। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की धारणा को अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अमेरिका में न्यायिक सर्वोच्चता का सिद्धांत लागू है। इसका प्रतिपादन वहाँ पर 1803 में वहाँ के मुख्य न्यायाधीश मार्शल द्वारा मार्बरी बनाम मेडिसन के मामले में किया गया था। अमेरिका में इस शक्ति के कारण न्यायपालिका के बारे में यह कहा जाता है कि अमेरिका में वही कानून है जो न्यायाधीश कहते हैं। अमेरिका में सर्वोच्च न्यायालय को वहाँ की संसद कांग्रेस के तीसरे सदन की संज्ञा दी जाती है। फिर भी भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति उतनी व्यापक नहीं है जितनी कि अमेरिका में।
न्यायिक न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति का विस्तार। यहाँ भी उल्लेखनीय है कि सर्वोच्च न्यायालयों ने अपने निर्णयों में यह स्पष्ट कर दिया कि न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति संविधान के आधारभूत ढांचे, बेसिक स्ट्रक्चर के सिद्धांत में सम्मिलित है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा आधारभूत ढांचे के सिद्धांत का प्रतिपादन 1973 में केशवानंद भारतीय के मामले में किया गया था। इस सिद्धांत का आशय यह है कि यद्यपि संसद संसद अनुच्छेद 368 के अंतर्गत संविधान में संशोधन कर सकती है, लेकिन संसद संविधान संशोधन द्वारा संविधान के आधारभूत ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। संशोधन तो कर सकती है, परंतु उसके आधारभूत ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। इसका आशय यह है कि यदि संविधान के आधारभूत ढांचे में परिवर्तन किया जाना है तो पूर्व की भांति संविधान सभा का गठन किया जाना आवश्यक होगा। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि सर्वोच्च न्यायालय के अभी तक आधिकारिक तौर पर ऐसी कोई सूची नहीं बनाई है जिसमें यह बताया हो कि संविधान के आधारभूत ढांचे में क्या-क्या बातें शामिल हैं। फिर भी कई निर्णयों को आधिकारिक तौर पर न्यायिक पुनर्वलोकन को संविधान का आधारभूत ढांचा माना गया है। न्यायिक पुनर्वलोकन की सीमाएँ, limitation of judicial review. First है, भारत में न्यायिक पुनर्वलोकन की निम्न सीमाएँ हैं। संविधान की सर्वोच्चता की सीमा, और सेकंड है न्यायिक पुनर्वलोकन का स्वतः प्रयोग नहीं। न्यायालय इस शक्ति का प्रयोग स्वतः नहीं कर सकता। इसका प्रयोग तब तक नहीं किया जा सकता जब तक प्रभावित पक्ष व्यक्ति द्वारा इस संबंध में याचिका दायर नहीं की गई हो। न्यायिक पुनर्वलोकन का महत्व। न्यायिक पुनर्वलोकन का महत्व निम्नलिखित बिंदुओं में समझा जा सकता है। फर्स्ट है संविधान की रक्षा, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा, नेक्स्ट सरकार की मनमानी पर रोक, और नेक्स्ट है विधि के शासन की स्थापना। ओके स्टूडेंट्स, अब आगे के पीरियड में हम पढ़ाई करेंगे।